उत्तरप्रदेश की सत्ता पर योगी अधित्यनाथ लगातार दूसरी बार मुख्य मंत्री पत के लिए 25 मार्च को शपत लेंगे। यूपी में बीते 30 वर्षों के इतिहास में बीजेपी पहली ऐसी पार्टी है जो लगातार दूसरी बार अपनी सत्ता कायम रखने में सफल हुई है। तो दूसरी और विरोधियों के खेमे में शान्ती और आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है। अन्य के इंद्रिय मंत्री और साथ ही RSS प्रमुक मोहन भागवत समेथ बीजेपी शाशित राज्यों के मुख्य मंत्री शामिल हो सकते हैं। इस समहारों में कॉंग्रिस अध्यक्ष सोनिया गांधी, राहुल गांधी, समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव और पूर्व अध्यक्ष मुलायम सिंग यादव समेथ बीएसपी की अध्यक्ष माया वती को निवंतरन फेजा गया है। इस समहारों का योजन लखनओ के अटल बिहारी बाचपई इकाना स्टेडियम में होगा। इस समहारों में 75,000 लोगों के शामिल होने की व्यवस्ता की गई है। में महिलाओं का वोट उन्हें सबसे ज्यादा मिला है। इसलिए बेबी रानी मौर्या का नाम डिप्टी सीम के रूप में साफ दिखता नजर आ रहा है। राजनीती गलियारों में ये भी कयास लगाए जा रहे हैं। मुलायम सिंग यादव की छोटी बहु अपर्णा यादव भी डिप्टी सीम बनाई जा सकती है। वहीं केशव प्रसाद मौर्या को इस बार कोई मंत्राले मिलता नहीं दिख रहा है। बलकि पार्टी उनको यूपी के बीजेपी अध्यक्षपत की जिम्मेदारी दे सकती है। साथ ही पूर्व उपमुख्य मंत्री डॉक्टर दिनेश्व शर्मा को भी पार्टी कोई दूसरी जिम्मेदारी दे सकती है। बता दें कि इस बार डॉक्टर दिनेश्व शर्मा ने चुनाव तक नहीं लड़ा है। मंत्री मंडल का विस्तार जल से जल शुरू होने वाला है इसमें बीजेपी के आलकमान भी शामिल रहेंगे। देखना यह होगा कि बीजेपी और उसकी सहबागी पातियों में कितने मंत्रालियों पर सहमती बनती है। ऐसे ही और वीडियों देखने के लिए सब्सक्राइब करें वीजन को।